आईए जैसे की बात कहने का मुखा और मिला और हवाला पता ही दिया है किस प्रिकार से मामेनवन्ती गोपी चंद को समझाती है क्या कर लगते सुनेगा हेर गोपी चंद जब मान्या को ना कती हिला ग्यानाड फिर मेनवन्ती खाके गिरी रे पच्छाड फिर मेनवन्ती खाके गिरी रे पच्छाड अरतों पी चंद जब मान्या को ना कती हिला ग्यानाड फिर मेनवन्ती खाके गिरी रे पच्छाड फिर मेनवन्ती खाके गिरी रे पच्छाड और के में लगती है कि गोपी चन अगर आज तु मेरे साथ में नहीं चलेगा तो मैं यहाँ से वापस नहीं जाऊंगी पहली बात में क्या गिल लगती सुनेगाँ फिर मेनवन्ती खाके गिरी रे पच्छाड आखोया क्या हुआ अंधेरा रहा आखोया क्या हुआ अंधेरा वो चक्तर से खाने लगी भाज कैली पट गई बेटे टैवर कॉली जक्राने लगी महतारी करोणा सुन सब की छाती देहलाने लगी पात लो क्या यासू टपके रहा पात लो क्या यासू टपके आसमा में सोर हो गया मही का काल जा भाटा रंज चारों ओर हो गया समुंदर का पानी उपना तूफानों का जोर हो गया पथर के दिल काप गए थे रोने लगे पहाण फिर मैं नावंती ठाके दीर पचार पिर मैं नावंती ठाके दीर पचार आड़ लगती है कि बेटा जब तू छोटा था तभी तेरे पिता मुझे छोड करके चले गए प्रेमी सजनों बताया गया कि चांदनी रात में बरसात बुरी लगती है जब घर में हो लहास तो बारात बुरी लगती है और जूटते अपसानों से दिल नहीं बरता प्रेमी सजनों फिर में नावन्दी आके गीरे पचार थोड़ी सी उमर में तरह थोड़ी सी उमर में तरह बाप ने किनारा किया धीरबंधय या ना था कोई काप गया मेरा हुया गोपी चता गात समझ के काल जेक लगा लिया धड़ी विरे की रोके काटी तुझ पैकिया सवर बेटा आज मेरे तन्यारा पाटे ये भी कश्ट जवर बेटा मा की ममता कैसी होती तन्य नहीं खबर बेटा तो बिन कोन सहारा मेरा रोई चाती फार फिर मैं नावंदी खाके गिरी रे पचार फिर मैं नावंदी खाके गिरी रे पचार और सुझनों वो मैं नावंदी पुरानी बातों को याद करने लगती है कहने लगती है कि वेटा मैंने कितने कश्ट सहे थे जब तुझे पाल कोस्ट करके इतना बड़ा किया था प्रेमी सुझनों बताया गया कि किसी ने किसी से कहा है कि किसी का जुदा हभीब नहों किसी ने किसी से कहा है कि किसी का जुदा हभीब ना हो और बेटी का दर्द तो वो दर्द है प्रेमी सुजनो जो दुश्मन को भी नसीव ना हो कैसे मां की मां का छलक उठती है कि आगल कि जुनेगा दिर मेना वंदी आगे गीरे पचार सीने के लगाया लाल मूचू मैं पुचकारे रही अपनी मा की ओड लखाले कहन्यू बारंबारे रही अपनी जान खपाऊंगी मैं सरधूने मैं मारे रही महराणी पागल सी होकर सुद भूली विक्राल होगी संत महत्मा खड़े लखाते सब की चाती घाल होगी चकर खांके गिरी धर्ण में बुरी तरा विक्राल होगी चकर काके गिरी धरण में, बोई तर्विक्राल होगी यू रोई मेरी रहा मैं बेटा बिछा रहा क्यों बार फिर में नावंती खाके गिरी रे पचाण और प्रेमी सजनों, जब मैना वर्ति का भाई भरत्री मैना वंति की रोना सुनता है, तो आजाता है कहने लगता है बहन, मैने तुस्से एक रोज मना किया था, कि तू अपने बेटे को जोग मत दिला, लेकिन तू ने मेरी एक नहीं सुनी, और तू ने गोपी चंद को जोग दिला दिया, लेकिन आज ऐसी क्या बात होगे, जिसके क कारण तुझे गोपी चंद को तू ले जाने के लिए आई है, कैसे कहले लगते सुनीगा, जाना सुनीगा, गुरू जलंगर के पैरो मेर, गुरू जलंगर के पैरो मेर, सर दे दे कमारे थी, बिन बेटे के ना जाओंगी, ऐसे वचन उचा रहे थी, करू जिन्दगी खत में यही पै, दिल में कच्छी धा रहे थी, करू जिन्दगी खत में यही पै, दिल में कच्छी धा रहे थी, वीर भरत्री पासे पहुच गया उसकी धीर बधावे था मुहममता में हुई बाबुली बहना ने समझावे था चंद बना हर राम बैसले कता धरम की गावे था कितनी पार बना के हर ने दनिया दई उझाड फिर में नावन्ती खाके किरी रे पजाड फिर में नावन्ती खाके किरी रे पजाड जो पीचंद जब मान्या कोन कती हिला गया ना फिर मैं नावंती फाके दिरी रे पचार फिर मैं नावंती फाके दिरी रे पचार